Rajasthan में पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बड़ी शिद्दत से चाहते हैं कि उनके बेटे वैभव गहलोत किसी तरीके से लोकसभा पहुंच जाए और इंटरनेशनल लॉ के तहत वो वाला दर्जा हासिल कर ले जिसके तहत प्रत्यर्पण वाली चीजें और मामला जो है वो अलग तरीके से देखा जाए इंटरनेशनल लॉ में। जिस तरीके से इंटरनेशनल पैसे का लेन देन का आरोप लगाया वैभव गहलोत पे, मनी लॉन्ड्रिंग का केस ईडी ने बुलाया था, तमाम चीजें, इन चीजों को आप ध्यान में रखिएगा। और आज बात करेंगे कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के राजनीतिक जीवन पे जो सबसे बड़ा आरोप लगा है वो आज ही की तारीख को लगा है, जबकि उनके बेटे लोकसभा का चुनाव दूसरी बार लड़ रहे हैं और प्रचार खत्म हो चुका है। ऐसे में अशोक गहलोत के ओएसडी रहे लोकेश शर्मा का यह खुलासा कि अशोक गहलोत ने वो पेन ड्राइव दी थी जिसमें वो ऑडियो था जिसमें विधायकों के फोन टैप किए गए थे, यहां तक कि सचिन पायलट के फोन भी लगातार टैप किए जाते थे और यह वेयर अबाउट्स पता किए जाते थे। आपको बता दें कि Rajasthan में जब सियासी संकट का समय था, अशोक गहलोत सरकार के लिए जिस तरीके से बात आई कि सरकार गिराई जा सकती है, खरीद फरोख्त हो सकती है, इस तरह की बातें थी, तो अशोक गहलोत गवर्नमेंट की ओर से उस वक्त फोन टैप करवाए गए थे कुछ लोगों के। यहां पूर्व मुख्यमंत्री के ओएसडी रहे लोकेश शर्मा ने अब सीधे तौर पे अशोक गहलोत ही पे आरोप जड़ दिया है। अब तक उन्होंने कहा था मुझे सोशल मीडिया से मिला था, इसको लेके उनसे घंटों की पूछताछ दिल्ली पुलिस ने की है। या दो सवाल उपजते हैं, पहला, लोकेश शर्मा ये क्यों कर रहे हैं जो कि अशोक गहलोत के ओएसडी रहे हैं, और दूसरा, दिल्ली पुलिस ने घंटों बिठा के रखा फिर भी इतनी सी बात लोकेश शर्मा से उगलवा नहीं पाए। लोकेश शर्मा अपनी मर्जी से ही मीडिया के बीच में आके बोले हैं। तीसरी, अशोक गहलोत के ओएसडी लोकेश शर्मा ने क्या ये बातें दिल्ली पुलिस को बताई हैं पहले और एज ए प्रूफ उन्होंने वहां जमा करवाई है? अगर नहीं करवाया तो गंभीर मामला है, क्योंकि यह जो बयान है यह सबूत है दिल्ली राज्य में दर्ज मामले के, जिसमें आरोप है कि अशोक गहलोत ने या उनकी पूरी टीम ने मिलके विधायकों के, अधिकारियों के, पत्रकारों के फोन टैप किए। किस किस के फोन टैप किए गए, क्यों किए गए और किसकी आज्ञा से किए गए, यह चीजें सामने आनी चाहिए, क्योंकि इसको लेके विधानसभा में हंगामा हुआ है। मंत्री शांति धारीवाल ने यहां अलग जवाब दिया, विधानसभा में अलग तरह के जवाब दिया। आपको बता दें 2020 में जब सियासी संकट जैसी बात थी तो गहलोत सरकार पर फोन टैप करने के आरोप लगे थे और उस वक्त कुछ ऑडियो सामने आए थे। अब लोकेश शर्मा ने एक Jaipur में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और खुलासे किए हैं। लोकेश शर्मा ने कहा 16 जुलाई 2020 को तत्कालीन सीएम अशोक गहलोत होटल फेयरमाउंट आए। उनके होटल से निकलने के एक घंटे बाद अशोक गहलोत के पीएसओ रहे रामनिवास का फोन आया, कहा कि सीएम ने आपको बुलाया है। पिंक हाउस पहुंचे तो गहलोत इंतजार कर रहे थे। उन्होंने एक प्रिंटेड कागज और एक पेन ड्राइव दी।
जिसमें एक ऑडियो क्लिप थी और जिसमें विधायकों की खरीद फरोख्त की बात थी। पूर्व मुख्यमंत्री के ओएसडी ने कहा, जो पेपर उन्होंने दिया इसमें गजेंद्र सिंह शेखावत, भंवरलाल शर्मा और संजय जैन की बातचीत का हवाला था। पेन ड्राइव और पेपर देकर कहा, जल्दी जाकर मीडिया को दे दीजिए। मैंने घर आकर लैपटॉप में ऑडियो को ट्रांसफर किया, इसके बाद मोबाइल में लिया, फिर मीडिया को भेज दिया। ये ऑडियो मुझे सोशल मीडिया से नहीं मिला था। अशोक गहलोत ने मुझे पेन ड्राइव के जरिए सभी ऑडियो क्लिप दी थी। ये आरोप छोटा नहीं है। आप वाटरगेट कांड याद कीजिए, अमेरिका के राष्ट्रपति की कुर्सी चली गई थी। आप याद कीजिए, हेगड़े की सरकार चली गई थी, ऑडियो फोन टैपिंग। चंद्रशेखर के वक्त में किस तरह की बातें, वीपी सिंह के काल में इंदिरा गांधी पे आरोप लगे थे, सरकारें चली गई थी इस देश में। और अब यह जो गंभीर आरोप लगा है अशोक गहलोत पर कि उनके ओएसडी रहे लोकेश शर्मा, जो कि एक जिम्मेदार पद पे थे, और वो अब यह बता रहे हैं जबकि उनका कांग्रेस से टिकट नहीं हो पाया या अब वो उस मुख्यधारा में नहीं है। तमाम चीजें, यह चीज तो है कि लोकेश शर्मा 2021 के बाद में अशोक गहलोत के खेमे से आउट कर दिए गए थे। ऋषभ शर्मा और शशिकांत शर्मा ने मिलके वहां पे एक, एक, एक नया तरीके का सिंडिकेट बना दिया था, जिसमें से लोकेश शर्मा को आउट कर दिया गया था। लोकेश शर्मा जो है वो आ, कहते हैं आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि सचिन पायलट का फोन भी सर्विलांस पे था। लोकेश कहते हैं अगले दिन जब अखबारों में खबरें छपी, मुकदमे दर्ज हुए, कौन लोग हैं जो सरकार को गिराना चाहते हैं, इससे गजेंद्र सिंह को जोड़ा गया। गजेंद्र सिंह कौन? जो मंत्री, जल शक्ति मंत्री, जो कि जोधपुर से सांसद हैं, दूसरी बार तीसरी बार सांसद बनने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं। और उन्होंने कहा कि जिस तरह से बताया गया कि इस पूरे खेल के पीछे बीजेपी है, लेकिन हम सभी ने सुना कि सचिन पायलट ने कहा था कि हम लोगों की सुनवाई नहीं हुई, इसलिए एकत्र होकर आलाकमान तक अपनी बात पहुंचाना चाहते थे। लोकेश शर्मा ने बताया, जैसे ही अशोक गहलोत को पता चला उन्होंने सारा षड्यंत्र रचा। जो लोग सचिन पायलट के साथ गए थे उनके फोन सर्विलांस पे थे, सभी को ट्रैक किया जा रहा था, इसमें पायलट भी शामिल थे, सभी का मूवमेंट पता किया जा रहा था। ऑडियो देने के बाद गहलोत ने दो बार फोन भी किया था। वो कहते हैं जैसे उनको क्लिप दी गई उसके बाद जब खबर नहीं आई तो अशोक गहलोत ने दो बार व्हाट्सएप कॉल करके पूछा कि ये न्यूज में चला क्यों नहीं। जैसे ही खबर आई तो मुझे पता चला ऑडियो क्लिप में क्या है, मुझे सिर्फ डायरेक्शन दिए गए जिसकी मैंने पालना की थी। उन्होंने कहा कि मैं जिन्हें अपना राजनीतिक गुरु मानता था, बहुत साफ दिल के इंसान है, क्योंकि मुझे हमेशा कहते हैं मेरी तरह सभी को काम में लिया कर। आज मुझे पता चल गया कि मैं कैसे काम में आ गया। अशोक गहलोत ने कहा, लोकेश शर्मा बताते हैं कि घटनाक्रम के बाद उन्हें कहा गया कि मोबाइल को तोड़ दो। अशोक गहलोत को लगता था कि मोबाइल तोड़ा नहीं गया, इसलिए 26 नवंबर 2021 को उनके ऑफिस में एसओजी की रेड डलवाई। उसी आदमी ने जिसके लिए मैंने इतना बड़ा कदम उठाया। जो व्यक्ति मुख्यमंत्री के लिए काम करता है उसके ऑफिस में एसओजी की रेड हुई, मेरे पूरे ऑफिस को खंगाल लिया, मोबाइल नहीं मिला, उसके बाद तसल्ली हुई। ये हैं हमारे पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी और उनकी सच्चाई। किस तरह लोगों का इस्तेमाल करते हैं, राजनीतिक फायदे के लिए उपयोग करते हैं, फिर किनारा कर लेते हैं। लोकेश शर्मा आगे बताते हैं कि जो लोग सचिन पायलट के साथ थे उनके फोन सर्विलांस पे थे, कुछ लोग इनकी बाड़ेबंदी में थे, उनके भी फोन सर्विलांस पे थे। जब मुझे क्राइम ब्रांच बुलाया गया तो सोचा गया किस तरह से गजेंद्र सिंह पर दबाव बनाया जाए, फिर संजीवनी मामले का राजनीतिक फायदा लेने के लिए कैसे उनकी छवि खराब की जाए, परिवार पर आरोप लगाए जाए। सीएम हाउस में ही यह षड्यंत्र रचा जाता था।
गजेंद्र सिंह और सचिन पायलट को किस तरीके से नीचा दिखाया जाए, कैसे जनता के सामने छवि खराब की जाए, इसलिए संजीवनी से जुड़े लोगों को बुलाया जाता था, उनके वीडियो बनाकर लगातार चलाए जाते थे। अब आप देखिए कि लोकेश शर्मा बड़े खुलासे कर रहे हैं कि गजेंद्र सिंह शेखावत की छवि गिरानी है, संजीवनी वाला विवाद रचा जाना है। अशोक गहलोत इसे जादूगरी कहते हैं, विधानसभा में भी वो बोले थे मुझसे बड़ा जादूगर कौन। जगदीप धनखड़ का जब कार्यक्रम था तो ममता बनर्जी और जगदीप धनखड़ के बीच का जो था तो उसमें अशोक गहलोत ये बोले थे। तो क्या यह जादूगरी है? एक और मुद्दा लोकेश शर्मा ने उठा दिया है और उन्होंने कहा कि रीट पेपर लीक पर, पेपर लीक के बाद में लेवल टू के पेपर को रद्द किया गया, लेकिन उसमें जितने लोग शामिल हैं उनको लेकर भी बातचीत की गई थी। जब माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डीपी जारोली का नाम सामने आया तो सभी अचरज में रह गए। क्या एक्शन लिया जाए, इन्हें बर्खास्त कैसे किया जाए? जो लोग इसमें शामिल थे उनकी जानकारी होने के बावजूद उन्हें अपना आदमी कहा गया। ऐसे में पूर्व मुख्यमंत्री के लिए क्या कहना चाहिए? तो आपको याद होगा कि केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने दिल्ली पुलिस में विवाद देखे जनप्रतिनिधियों के फोन टैप करने और उनकी छवि खराब करने का आरोप लगाया था। 25 मार्च 2021 को दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने लोकेश शर्मा के खिलाफ मामला दर्ज किया था। इस एफआईआर के खिलाफ लोकेश शर्मा दिल्ली हाईकोर्ट पहुंचे थे। आज भी उनकी याचिका जो है हाईकोर्ट में लंबित है। इस दौरान पांच छह बार दिल्ली पुलिस जो है वो लोकेश शर्मा से बात भी कर चुकी है, पूछताछ कर चुकी है। आपको बता दें कि जब पायलट केंद्र ने बगावत शुरू की थी तो Rajasthan में फोन टैपिंग विवाद शुरू हुआ था, ऑडियो वायरल हुए थे। ये खेल कैसे चल रहा था, मेरी कुछ अधिकारियों से बात हुई तो मामला तो था, इसमें कोई दो राय नहीं है। एक बड़े अधिकारी जिनके हस्ताक्षर से यह होता है, वो अधिकारी इनकार करते हैं कि जो नंबर दिए गए हैं इनके सामने जो नाम है पहले तो ये वेरीफाई कीजिए। मसलन कि सरकार अगर एक फोन नंबर को टैप करना चाहती है जो कि किसी बड़े नेता का है, मान लीजिए कि उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट का फोन है, तो आ, नाम उसके आगे किसी एक्स व्यक्ति का लिख दिया कि ये उनका फोन है। पहले ऐसा होता रहा है, लेकिन उन अधिकारी ने कहा कि एक तो ये वेरीफाई कीजिए और प्रत्येक व्यक्ति के आगे एक नोट लिखिए कि इसे सर्विलांस पे क्यों लिया जाना है। ऐसे में नतीजा यह हुआ कि उन अधिकारी को वहां से हटा दिया गया। बाद में चीजें ऐसा भी कहा जाता है कि पैरेलल एक लॉगर रचा गया, एक लॉगर तैयार किया गया और वहां भी फोन टैप किए गए। लेकिन यह डेमोक्रेसी के लिए कितनी घातक चीज है कि भारत में निजता का अधिकार जो है वो किस स्तर पर वायलेट हो रहा है उन लोगों का जो कि जनप्रतिनिधि हैं। यहां मुद्दा अशोक गहलोत का नहीं है, पूर्व मुख्यमंत्री या सरकार के मुखिया का नहीं है। मुद्दा है कि देश में आप कितने आजाद हैं। राज्य सरकारें, कानून व्यवस्था और पुलिस उनके जिम्मे हैं। ऐसे में किस हद तक जाकर उपयोग होता है? हो सकता है कि आपका मेरा फोन भी टैप हो रहा हो, सरकारें कोई आए बदले, उनका चरित्र एक सा होता है, लेकिन कुछ लोग जो है वो दुस्साहस कर जाते हैं, सरकारें गिरती भी रही हैं, बचाई भी जाती हैं, तमाम चीजें हैं। तो विधानसभा में शांति धारीवाल ने इसको माना भी था कि ओएसडी ने ऑडियो वायरल किए थे। तो लोकेश शर्मा ने विधानसभा चुनाव के बाद भी यह मामला उठाया था कि नतीजों से आहत हूं लेकिन अचंभित नहीं हूं। तो उन्होंने कहा कि रिवाज बदल सकती थी कांग्रेस, लेकिन अशोक गहलोत कभी कोई बदलाव नहीं चाहते थे। ये कांग्रेस की नहीं बल्कि अशोक गहलोत जी की हार है। गहलोत के चेहरे पर उनको फ्री हैंड देकर उनके नेतृत्व पर पार्टी ने चुनाव लड़ा और उनके मुताबिक हर चीज पर वे खुद चुनाव लड़ रहे थे। न उनका अनुभव चला न जादू, और हर बार की तरह कांग्रेस को उनकी योजनाओं के सहारे जीत नहीं मिली, न ही अथाह पिंक प्रचार काम आया। तो तमाम चीजें खास करके जो है वो अब चुनाव के उस दौर में जब अशोक गहलोत अपने राजनीतिक करियर यानी गहलोत राजवंश की अगली पीढ़ी जो है वो लोकसभा में जाने के बारे में सोच रही है, उस इलाके से जहां Rajasthan में सबसे कम पढ़े लिखे लोग हैं, लिटरेसी लेवल सबसे कम है, उसी इलाके को चुना गया कि यहां चीजें बदली जा सकती हैं, यहां चीजें बनाई जा सकती हैं, यहां बिठाई जा सकती है। और वही टीम जो ये ये जो रच रही थी खेल, वही टीम वहां सक्रिय है और बात होनी चाहिए। किस तरह का खेल आप देखिए कि बसपा के प्रत्याशी को किस तरह से बिठाया गया। अब अलग अलग समाजों से पत्र लिखवाए जा रहे हैं, तमाम चीजें। लेकिन व्यक्ति राजनीति में ये चीजें जादूगरी मानी जाती है, लेकिन फोन टैप करना एक अपराध है। आपको क्या लगता है कि यह मामला कहां तक जाएगा? क्यों नहीं लोक शर, लोकेश शर्मा की जांच होनी चाहिए? क्या लोकेश शर्मा जो है और इस मामले में अब खुलासा कर रहे हैं, क्यों नहीं उन्होंने दिल्ली पुलिस को समय से पहले दिया? वो किसके इशारे पे काम कर रहे हैं अपने स्तर पे? इन सारी चीजों की जांच होनी चाहिए। हमारा कंसर्न यह है कि ऐसे लोग जिन्होंने लोकतंत्र को एक मजाक समझ रखा है, अशोक गहलोत ही कहते थे कि अब राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, मतपत्र की बेटी तय करेगी कि कौन राजा होगा, जनता तय करेगी। जनता का शासन जनता के लिए ही होना चाहिए, जनता के द्वारा, उनके जनप्रतिनिधियों के द्वारा होना चाहिए। उसी तरीके से यह जो सिस्टम है इस पे सवाल उठता है। सवाल का जवाब आपको क्या नजर आता है हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।